नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंड-अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। केजरीवाल के मैं हूँ ना के आश्वासन के बावजूद हजारों प्रवासी कामगार अपने घरों के लिए निकले। सरकार कोरोना से लड़े, किसानों से नहीं, कहना है संयुक्त किसान मोर्चा का। स्पेशल रिपोर्ट में आइए हम मिलते हैं शहीद सैम के परिवार से। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में दो लाख उनसठ हजार एक सौ सत्तर नए मामले, चौथे दिन भी रिकॉर्ड एक हजार सात सौ इकसठ मरीजों की मौत। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने राजधानी में एक हफ्ते की लॉकडाउन की घोषणा करते हुए प्रवासी लोगों से दिल्ली नहीं छोड़कर जाने की अपील की और कहा, मैं हूं ना। लेकिन उसके बाद भी यहां आनंद विहार आईएसबीटी पर हजारों लोगों को अपने घर रवाना होने के लिए बस पाने की कोशिश करते देखा गया। दिल्ली के आनंद विहार से तस्वीर सामने जो आई वो भयावह थी। इन तस्वीरों को देखकर ऐसा लगा जैसे कोरोना महामारी की दूसरी लहर अपने साथ पलायन की भी दूसरी लहर लेकर आया है, क्योंकि दिल्ली में लॉकडाउन के ऐलान के बाद फिर बड़ी संख्या में मजदूर वापस अपने घरों की तरफ चल पड़े हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्हें सरकार के दावों पर भरोसा नहीं है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक आनंद विहार आईएसबीटी और रेलवे स्टेशन पर 5000 से अधिक लोग पहुँच गए और यहां संख्या बढ़ती जा रही है। इससे पहले केजरीवाल ने दिन में लॉकडाउन की घोषणा करते हुए राजधानी में रहने वाले बाहरी कामगारों से अपील की थी कि यह लॉकडाउन छोटा रहने की उम्मीद है, इसलिए वे दिल्ली छोड़कर न जाएं। राजधानी में आज रात दस ब-, दस बजे से अगले सोमवार सुबह 5 बजे तक के लॉकडाउन की घोषणा करते हुए केजरीवाल ने कहा, मैं हूं ना, मुझ पर भरोसा रखो। हालाँकि मजदूर जिस तरह से अपने घरों की तरफ निकले हैं उसे देखकर ऐसा लग रहा है जैसे उन्हें सरकार की बात पर तनिक भी भरोसा नहीं है। मजदूर किसी भी हाल में अपने गांव जल्द से जल्द पहुंचना चाहते हैं और उसे आशंका है कि किसी कहीं पिछली बार की तरह पैदल चलकर न जाना पड़े, इसलिए वो हर हाल में अपने जान को जोखिम डालकर घर पहुंचना चाहते हैं। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बीच ऐसी चर्चा शुरू हुई कि जैसे सरकार ने इसकी आड़ में Kisan Andolan को खत्म करा देगी, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा ने रविवार को साफ तौर पर कह दिया कि कोरोना वायरस से लड़ना चाहिए, न कि किसानों से। उन्होंने दोहराया कि मांगे पूरी होने के बाद ही किसान अपना आंदोलन खत्म करेंगे। एसकेएम ने सरकार से किसानों के प्रदर्शन स्थलों पर भी टीकाकरण केंद्र स्थापित करने और वायरस से बचाव के लिए उन्हें जरूरी उपकरण मुहैया कराने तथा निर्देश देने का अनुरोध किया। संगठन ने एक बयान में कहा कि ऐसे समय में जब महामारी एक बार फिर से पैर पसार चुकी है, तब केंद्र सरकार को उन किसानों और मजदूरों की फिक्र करते हुए तत्काल प्रभाव से इस स्थिति से निपटना चाहिए जिन्हें उसे अन-, नजरअंदाज कर दिया है।
बयान में कहा गया कि दिल्ली की सीमाओं से लेकर देश के अन्य हिस्सों में किसानों के विरोध प्रदर्शन तभी समाप्त होंगे जब किसानों की मांगें पूरी की जाएंगी। सरकार को प्रवासी मजदूरों के स्वास्थ्य और सामाजिक सुरक्षा के लिए भी हर संभव प्रयास करना चाहिए ताकि उन्हें किसी भी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। यदि सरकार वास्तव में किसानों तथा मजदूरों और आम जनता के बारे में चिंतित है तो उसे किसानों की मांगों को स्वीकार कर लेना चाहिए। इस स्पेशल रिपोर्ट में वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह ने बातचीत की शहीद सैम के परिवारजनों से, जिनकी मौत 2019 दिसंबर में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में हुए प्रदर्शन में हुई फायरिंग के दौरान हुई थी। महज 17 वर्षीय सैम मशहूर ड्रमर थे और उनकी मौत के बाद पूरा परिवार तबाह हो गया। सैम की बहन मौसमी ने बताया कि किस तरह से उनकी मां इस धक्के से मानसिक संतुलन खो बैठी है और सबसे बड़ा दुख यह कि चुनावी सरगर्मी में यह कानून और सैम की शहादत एक बड़ा मुद्दा नहीं बन पाया। आइए देखते हैं।
2019 में दिसंबर 12 को नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ गुवाहाटी में जो प्रदर्शन निकला, उसमें वह पुलिस गोली के शिकार हुए और तब से लेकर आज तक यह परिवार संघर्षरत है। उनकी बड़ी बहन हमसे बात करने जा रही हैं और हम आ, उनसे जो पूरा का पूरा स्ट्रगल आपका रहा है, पूरी फैमिली का रहा है, आपको हम यहाँ बता दें कि इनकी माँ बहुत परेशान हुई, बहुत बड़ा सदमा मिला, एक ही भाई बहन है और उसके बाद से उनका मानसिक संतुलन बिगड़ गया। अभी भी जब हम यहाँ NewsClick की तरफ से यहाँ पहुँचे तो बहन माँ को संभालने में लगी हुई थी। वो गाहे बगाहे अपने बेटे को खोजने के लिए सड़कों पर निकल जाती हैं। ये बताएं कि 2019 में ये हादसा हुआ जब गोली लगी, तब से लेकर आप कैसे घर चला रही हैं? बहुत मुश्किलों में हैं आप।
2019 दिसंबर 12 को तभी तो जब सैम का डेथ हुआ तब तो ठीक ठाक था, सब लोग आ रहे थे, खबर भी ले रहे थे सब। उसी टाइम यहाँ पे एक क्राउड सा हो गया था, सब मम्मी का भी खबर ले रहे थे। फिर जैसे जैसे Lockdown शुरू हुआ फिर किसी का आना भी बंद हो गया और फिर मम्मी टेंशन में पड़ गए थे। जैसे कैसे कैसे सवाल पूछते थे किसी को, मेरा बेटा, मेरे बेटे को न्याय मिलेगा कि नहीं, जस्टिस मिलेगा कि नहीं, और किसने मारा, किसी लिए मार, किस लिए मारा उसको। फिर किसी किसी ने बोला उसको मारने से पहले टॉर्चर भी किया था, ऐसा ऐसा बोलते थे, न्यूज़ भी निकाला गया था। फिर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी उस ऐसे ही साबित हो गया था, दो गोली लगे थे और उनको छः या चार इंजरी भी मिला था।
थोड़ा उस दिन के बारे में बताइए, क्या आपके पास खबर आई, क्या वीडियो आपके पास आया?
छः छः बीच में ऐसा हुआ, छः या साढ़े छः बीच में ऐसा हुआ था। जो प्रोटेस्ट में क्या बोला, फायरिंग का साउंड आया, किसी किसी ने बोला वहाँ पे फायरिंग हुआ है, तो मैंने सोचा सीएम को एक बार फ़ोन कर दूँ, वो तो सुबह ही यहाँ पे लताशिल प्ले ग्राउंड है, वहाँ पे प्रोटेस्ट के लिए जुबिन ने इनवाइट किया था उस दिन दिसंबर बारह को इनवाइट किया था। फिर
ये क्या नागरिकता संशोधन का के खिलाफ रोज प्रोटेस्ट चल रहा था यहाँ पर?
हाँ, प्रोटेस्ट चल रहा था, ग्यारह को भी प्रोटेस्ट था और बारह को भी था, इसलिए ग्यारह ग्यारह तारीख को ही बोल दिया था। बारह तारीख सुबह दस बजे लतासिल प्लेग्राउंड में ऐसा प्रोटेस्ट होगा, जुबिन ने इनवाइट किया था। फिर असम का सिंगर है वो।
जुबिन कौन है?
फिर उसने बोला, फिर भाई ने बोला मम्मी जुबिन दा ने बुलाया, सब म्यूजिशियन को बुलाया, तो मैं भी तो एक म्यूजिशियन ही हूँ, तो इसलिए जाना पड़ेगा मुझे। तो मम्मी ने बोला नहीं मत जाओ। फिर मना करने के बावजूद भी वो चला गया। फिर मम्मी ने पूछा ठीक है, आने के समय उसने फ़ोन किया, तो फिर मम्मी मेरे घर में चला गया। उस दिन ग्यारह बजे मम्मी मेरे घर में चला गया। जाने के बाद पाँच बजे मम्मी ने बोला ठीक है वो आया कि नहीं एक फ़ोन कर लो, ऐसा बोला। फिर मम्मी घर पे आया, आके उसको फ़ोन किया तुम कहाँ पे हो? मम्मी हम आ रहे हैं, यहाँ पे मत आओ, हाथीगांव चारियाली में लाठी चार्ज हो रहा है, उसने ऐसा बोला। फिर मम्मी ने बोला हाँ ठीक है ठीक है तुम जल्दी आ जाओ, ऐसा बोला। तो थोड़ी देर बाद वो बोला मम्मी मुझे बहुत भूख लगी है, तुमने क्या बनाया, ऐसा बोला। मैंने पुलाव और चिकन बनाया, ऐसा बोला। हाँ ठीक है मम्मी मुझे बहुत भूख लगी है, ऐसा बोला, तुम बना के रखो हम आ रहा है, मैं जा रही हूँ, मैंने बोला। फिर छः हाँ छः छः बजे बीस मिनट को एक फ़ोन आया, सैम की गोली लग गई, ऐसा फ़ोन आया। फिर और उस उससे पहले मैंने फ़ोन किया,
तो ये किस गोली किसके ये फ़ोन किसके पास आया? माँ के पास?
हाँ मम्मी के पास आया, किसी किसी ने देखा था मम्मी सैम को, अभी उस समय उसको नहीं पहचाना, बड़े बुजुर्ग गिर गिरा पड़ा हुआ है ऐसा बोला था। फिर खबर हुआ कि नहीं सैम है, उसको एंबुलेंस में लेके जा रहा था, ऐसा बोला। और उसी उसी बीच मैंने एक फ़ोन किया था, देखा जब न्यूज़ पे ऐसा आ रहा था जेपी सिंह जेपी सिंह का मैंने गुवाहाटी पे ड्यूटी पड़ा था उस समय, तो मैंने सोचा वो मैंने एक लैंग्वेज में ऐसा ख़राब लैंग्वेज बोला, तो मैंने बोला वो ये कुकुर तो आ गया, किसको मारेगा पता नहीं, ऐसा बोला मैंने। तभी मन में एक ख्याल आया, नहीं सैम को एक फ़ोन करना ज़रूरी है। तो मैंने फ़ोन लगाया। फ़ोन लगाने के बाद किसी दूसरे ने रिसीव किया। रिसीव करने के बाद उसने बोला आ, मैंने बोला हेलो तू तू तुम कहाँ पे मैंने बोला तू तू তই ক'ত আছ এনেকৈ সুধিলোঁ। তাৰপৰা সোধোতে उसने बोला कौन तू तू मुझे मैंने पहचाना नहीं ऐसे बोला जिसने रिसीव किया था। फिर मैंने फ़ोन कर दिया। मैंने बोल मैंने सोचा जियो है ऑब्वियसली क्रॉस कनेक्शन कभी कभी हो जाता है। फिर नेक्स्ट टाइम अब फ़ोन लगाया। फ़ोन लगाने में मैंने मन में ही सोचा अब इसको डांट लगाऊंगा और घर पे भेज दूंगा ऐसे बोला। फिर फ़ोन लगाया। फ़ोन लगाने के बाद तू तो तुम कहाँ पे हो ऐसे बोला। कौन तू तू नहीं जानते। मोबाइल किस मोबाइल कैसे मिला आपको, मोबाइल दो ऐसे बोला। फिर बोलने के बाद वो उस आदमी ने बोला मोबाइल कहाँ से दो, जिसका गोली लगा उसी का मोबाइल है। फिर उसी उसी समय पे मेरे तो पैरों के नीचे ज़मीन नहीं रहे, मेरा मोबाइल भी गिर गया। फिर हस्बैंड ने जैसे तैसे संभाला, संभाल के मैंने मुझको बोला ठीक है तुम कपड़ा पहनो और चलो, फिर एंबुलेंस में लेके जा रहे हो आप लोग आ जाए, वो अभी ज़िंदा है ऐसा बोला। गोली लगी है कोई बात नहीं है, वो अभी है, लेकिन उसका तो यहाँ पे डेथ हो गया। फिर
अच्छा, वो तुरंत ही डेथ हो गई थी। कहाँ गोली लगी थी?
एक तो यहाँ पे लगी, एक पीठ में लगी थी, दोनों यहाँ पे लगने से कौन बचेगा। फिर लग, उसी समय डेथ हो गया, गोली खाने के बाद ही डेथ हो गया ऐसा बोला। फिर जीएमसी में गया हम लोग, हमारा परिवार गया। जाने के बाद वही उसको स्ट्रेचर में लेटा हुआ देखा। उस दिन तो ऐसा बहुत बुरा लगा। ये उसका ये फेस हमने कभी नहीं देखा, खून से लथपथ, मुंह से एक आवाज़ भी नहीं। उसी टाइम बहुत बुरा लगा, ऐसा लगा उसी दिन हम सब मर गए।
आ, सैम की मौत के बाद कोई राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टी जो आई हो इन न्याय दिलाने के लिए, जस्टिस के लिए सैम को आपके पास?
सैम सैम के गुजर जाने के बाद तो पहले कांग्रेस पार्टी आए थे हम लोग के घर में, कांग्रेस पार्टी आए थे। फिर उन लोगों के यहाँ से राहुल गांधी जी वो आए थे, आके पांच जन शहीद के परिवार को कॉम्पेंसेशन दिया था, टू लाख ऐसे दिया था। फिर और ऐसे तो कोई नहीं आया। और ये सरकार तो कभी नहीं आएगा,
सरकार ने।
ये ये सरकार कभी नहीं आएगा। देना लेना देना ऐसा कोई बात नहीं, देने से कोई अच्छा होगा, नहीं देने से कोई बुरा होगा, ऐसा तो कोई बात नहीं। लेकिन मुँह से भी एक बार बोल सकते थे, एक बार आके इंसानियत का तो फ़र्ज़ अदा कर लेते। चलो ठीक है, भूल तो हो गया, लेकिन सैम को मम्मी को एक बार मिल के आते हैं, ऐसा तो शायद होना चाहिए था मेरे लिए। और फिर ये जो नया दल खुला हुआ है, दो दल, जो ए जब हाँ अखिल गोगोई का और लुरिन ज्योति गोगोई का, लुरिन ज्योति गोगोई का दल यहाँ पे आया था। फिर हाँ वो और कांग्रेस दल आया था। हम्म।
आगे आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए, क्या हो ताकि सैम को न्याय मिले?
क्या बोलूँ, आगे तो मुझे कुछ भी नहीं दिखा, सिर्फ अंधेरा दिखाई देता है। लेकिन हाँ, एक आशा की किरण है, जब सब ये सरकार नहीं रहेगा, जब नया सरकार आएगा, चाहे वो कांग्रेस दल ही हो, चाहे वो नया दल हो, सब एकजुट होके जब नया एक दल होगा, तब एक आशा की किरण दिखाई दे रही है मुझे, हाँ कुछ अच्छा होगा।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 20 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के दो लाख उनसठ हजार एक सौ सत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से लगातार चौथे दिन भी रिकॉर्ड एक हजार सात सौ इकसठ मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित एक लाख चौवन हजार सात सौ इकसठ मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में एक लाख दो हजार छह सौ अड़तालीस मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर एक करोड़ तिरपन लाख इक्कीस हजार नवासी हो गई है, जिनमें से एक लाख अस्सी हजार पाँच सौ तीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में रिकवरी रेट घटकर पचासी दशमलव पाँच पाँच फीसदी हो गया है, यानी देश में कुल पीड़ित मरीजों में से अब तक एक करोड़ इकतीस लाख आठ हजार पाँच सौ बयासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर तेरह दशमलव दो छह फीसदी यानी बीस लाख इकतीस हजार नौ सौ सतहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बारह करोड़ इकहत्तर लाख उनतीस हजार एक सौ तेरह डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बत्तीस लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ पचपन वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच बीते दिन मोदी सरकार ने कोरोना टीकाकरण को लेकर बड़ा फैसला लिया। इसके मुताबिक 1 मई से 18 साल से अधिक उम्र के सभी लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई जाएगी। बता दें कि सभी को कोरोना वैक्सीन दिए जाने की मांग उठ रही थी। इस बीच मोदी सरकार ने 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन दिए जाने का फैसला लिया है। यह टीकाकरण का तीसरा चरण होगा। आज के डेली राउंड-अप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।